नमस्कार जी।
नमस्कार।
क्या नाम है बहन जी आपका?
सरस्वती दासी।
बहन जी आप कहाँ के रहने वाले हैं?
हम कलकत्ता की हूँ, नदिया जिला।
बहन जी संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा आपने कब ली?
2012 27 जुलाई को।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधना करते थे?
हम बचपन से है ना christian धर्म को ही जानती हूँ और christian धर्म ही मानती हूँ। और फिर जब क्लास फोर में पढ़ी, जब गांव में आई तो पता चला जे हम हिंदू हूँ तो हिंदू का देव देवी होते हैं। तो फिर हम हिंदू लोग का भी भक्ति करने लगती और हमारा christian धर्म का भी प्रार्थना जो हम लोग बोर्डिंग में सीखी हूँ वो हम करने लगी थी। तो ऐसा हमारा चलती रहा। तो चलते चलते फिर बहुत देव देवी को भी हम देखने लगी और फिर वो लोग का आशीर्वाद भी हमको मिला, हमको माँ सरस्वती का भी आशीर्वाद मिला और देवी देवता भी हमको बहुत आने लगा 2010 में। और 2010 में हमको ये भी पता चला जो कि कोई कोई जगह में धरती के ऊपर कोई अवतार लिया। क्यों ये कैसे पता चला? जैसा सोचिए ऊपर से फूल बारिश हो रहा है तो हम लोग जानता है जो कोई धरती पर जब कोई जन्म लेता है, जो कोई अवतार आते हैं तो उस टाइम फूल ही बरसता है, देवता लोग फूल बरसता है। बस इतना ही हमारा ज्ञान था। हमको तो हिंदू धर्म का उतना भी ज्ञान नहीं था क्योंकि हम christian धर्म में ज़्यादा जानती हूँ और इसीलिए फिर हम सोचा जे कहीं तो जन्म लिया, तो हम सोचा जीसु ख्रीष्ट ही कहीं जन्म लिया होगा, क्या पता हमारा भारत में लिया है क्या विदेश में कोई बेतलेहम में या जेरूसलम में लिया, ऐसा कुछ सोचने लगी थी।
बहन जी आपने बताया कि पहले आप ईसाई धर्म से थीं, हिंदू देवी देवताओं की भी पूजा करते थे और उसके साथ में ईसाई धर्म के हिसाब से भी चलती थीं, तो फिर इन सब भक्ति साधनाओं से आपको क्या-क्या लाभ हुए?
भक्ति तो किया है, अपना प्राण मन से किया है। हम जितना हमको पता है जो ईश्वर बोल के कुछ है, लेकिन कभी भी हमको पता नहीं है जो ईश्वर होता क्या है। जब हम christian धर्म में थी तो एक चित्रों में जैसा हम लोग को बताती है जो कि अगर आप अच्छा काम करेगा तो आपको स्वर्ग मिलेगा, अगर बुरा काम पाप करेगा तो नरक मिलेगा। वैसे इतना ही हमको पता था। लेकिन हम भक्ति तो सभी करते हैं, सब सब जितना जानता है उतना करते, लेकिन क्या है हमको तो कुछ लाभ तो मिला नहीं। उल्टा हमारा एक ब्रह्मा कुमारी का पंथ का कोई किताब पढ़ा था हमारा लड़का, तो वो तो और पागल हो गया, क्योंकि वो ओम साधना करते करते उसका पूरा पता नहीं ब्रेन में बोलता है हमारा पूरा फूल हो गया, बुद्धि हमारा पास में और नहीं है, लेकिन इतना हम लोड नहीं ले सकता है। तो वो तो पूरा पागल हो गया। पाँच दिन छः दिन तक वो तो बात ही करते रहता, कभी बंद नहीं होता। इतना तकलीफ हमारा लड़का को हुआ। और फिर हमारा आदमी आदमी भी अंधा हो गया। ऐसा मतलब भक्ति करते करते भी हमको ऐसा हुआ। लेकिन हम 2008 से हम गीता भी थोड़ा थोड़ा पढ़ने लगा, तो फिर पढ़ते पढ़ते हमको पता चला जो कृष्ण ही भगवान होगा। जब कृष्ण भगवान जी ने ज्ञान दे रहा है तो कृष्ण ही भगवान होगा। तो हम बोले चलो ये गीता तो बहुत अच्छा बात है, जो कि गीता में तो मनुष्यों के लिए बहुत कुछ बोला, तो कृष्ण से बड़ा कोई नहीं हुआ। तो हमको ये पता नहीं है जो भगवान असल में है ही कौन। तो ऐसा करते करते हम बहुत मतलब भक्ति करा, लेकिन फिर हमारा दुख तो कभी गया ही नहीं है, सिर्फ दुख ही हुआ। आदमी अंधा हो गया, बेटा हमारा पागल भी हो गया, तो कुछ तो होता नहीं है उसमें। फिर हमारा तो टीबी का बीमारी था, मरने का जैसा ही हो गया था हम।
तो बहन जी, आपने ईसाई धर्म को भी अपनाया, हिंदू धर्म के हिसाब से भी आपने भक्ति की, लेकिन इसके साथ साथ आपके बेटे ने ब्रह्म कुमारी की भी भक्ति की, फिर भी आपने दुख ही दुख देखे। आपके पति अंधे हो गए, आपके बेटे ने ब्रह्म कुमारी की भक्ति की, उससे आपका बेटा पागल हो गया, आपको भी टीबी की बीमारी हो गई, फिर आप संत रामपाल जी महाराज की शरण में कैसे आए?
धर्मलोक नाम का एक पेपर आता है, साप्ताहिक पेपर, तो ये धर्मलोक का पेपर में हम छाट छाट के जो देवता को हमको अच्छा लगता, जो देवी को आ, क्या क्या माने कैसा है वो हम डायरी में नोट करती। लेकिन एक दिन क्या किया, कबीर साहब का कोई कुछ बयान वो धर्मलोक में आया, तो हम वो हम वो भी हमको पता नहीं, हमको अच्छा लगा तो उनको भी नोट कर लिया। और जब उनको नोट के कर लिया तो उसका दूसरा दिन एक भगत है ना, वो जैसा पम्पलेट दिया, अवश्य जानिए बोल के, वहाँ पे बारह प्रश्न है, ब्रह्मा विष्णु का माता पिता कौन है, ऐसा करके बारह प्रश्न है। और फिर उसके नीचे में और लिखा है, अगर ये सब प्रश्न का उत्तर अगर आपको चाहिए तो आपको ज्ञान गंगा किताब पढ़ना पड़ेगा। तो हम और फिर और भी एक जगह में लिखा हुआ है जे सारे धर्म गुरु को अगर आध्यात्मिक का ज्ञान हो तो वो संत रामपाल जी महाराज से आध्यात्मिक चर्चा करें। तो हम संत रामपाल जी महाराज जी का नाम तो कभी सुना नहीं है, और संत क्या होता है उतना भी हमको उतना ज्ञान नहीं था। तो हम बोले जो भी हो, लेकिन ये जो ज्ञान ज्ञान का कंपटीशन तो इंसान नहीं दे सकता है। हम लोग जानते हैं, हम बंगाली होते हुए हम जानते हैं जो ईश्वर चंद्र विद्यासागर नाम है, जो विद्या का सागर है, लेकिन ये जो ज्ञान गंगा का आध्यात्मिक चर्चा के लिए जो बोल रहा है, जो अगर आपके पास में आध्यात्मिक ज्ञान हो तो आप लोग हमारा साथ में चर्चा करें, अगर आपको ज्ञान आध्यात्मिक मार्ग का ज्ञान नहीं हो तो आप समझो आप हार गया और आपका पास में कोई नॉलेज नहीं है। तो हम सोचता है आज तक धरती पे किसी ने ऐसा नहीं बोला जो हमारा पास में ज्ञान है, तुम लोग चर्चा करने आओ। तो हम सोचा तो ये तो कोई इंसान तो है ही नहीं, ज्ञान का चर्चा करना वो भी कंपटीशन, ज्ञान में ज्ञान का तो भंडार होता है, क्योंकि कितना ज्ञान है, कितना किताब है, इतना किताब इतना ज्ञान कैसे वो चैलेंज कर सकता है। तो हमारा मन में उत्सुक हुआ दे ये किताब हमको चाहिए।
तो ये जो किताब का दाम दो हज़ार होगा, हम मन में सोचा कि ये दो हज़ार ही होगा। फिर बाद में बोलता है चलो दो हज़ार तो होगा तो कोई बात नहीं है, अगर इसका कीमत जो ये ज्ञान गंगा किताब अगर पाँच हज़ार में भी हमको मिल जाए तो वो भी हम इसको लेगा, लेकिन पाँच हज़ार से ज़्यादा होगा तो हमको थोड़ा कष्ट होगा। बस यही सोच के हम फ़ोन किया तो बीस दिन बाद वो मुफ्त में हमारा पास आया। जब हमारा पास आया तो हम ते भूमिका पढ़ा, भूमिका पढ़ते ही हमारा मन विचलित हो गया। तो हम हम जहाँ पे जिस मालिक का काम करता है वो मैनेजर था, हम उसको बोला जे आप हमको कोई कारण से हम सोचा कैसे छुट्टी मांगूं, तो उसको हम बोला जे आप हमको एक दिन के छुट्टी दीजिए, हम राजस्थान जाएगा, हमारा बेटी का बेटी हुआ हम देखा नहीं है। तो उसने हमको एक दिन का छुट्टी देने से भी माने वो कर दिया। फिर वो बोलता है हम राजस्थान राजस्थान से आएगा तब जाना। तो जिस दिन राजस्थान से आया तो हम सोचा अभी हम भाग जाओ, कहाँ पे भगवान है, हम भगवान को ढूंढने के लिए। तो उसके बाद क्या किया, वो बोलता कि जी अभी हम आया, अभी तुम छुट्टी मांग रहा है। तो हम डर लग गया जी हमारा तीन तीन बच्चा M A M A B Ed कर रहा है, एम ए और इंजीनियर कंप्यूटर इंजीनियर कर रहा है, तो ये तो अगर ये हमको नौकरी से निकाल देगा तो हम क्या करूँ। तो दूसरा दिन फिर वो हमको छुट्टी नहीं दिया उस दिन, आज छुट्टी का बात तो बोला ही नहीं। फिर बाद में हम रात भर रोए और परमात्मा को बोला, हे परमात्मा हम तुमको ढूंढ रहे मांग रहे, तुम कहाँ पे हो, हमको तो छुट्टी नहीं दे रहा ये भगवान, तुम ही कुछ कर सकता है। फिर वो दूसरा दिन वही मैनेजर परमात्मा ने पता नहीं उनको क्या बोला, वो हमको पाँच दिन का छुट्टी दिया, हम खुशी खुशी से चला गया। हम जब हिसार में गया, तीन पुलिस ने हमको बहुत बुरा बोला गुरुजी के बारे में। फिर हम गुरुजी का सुन के हमको बहुत रोना है, हम बोला ये परमात्मा को क्यों इतना बुरा बोलता है। तो फिर हमको बहुत दुख लगा। फिर हम हम उसे और कुछ नहीं बोला, फिर जो बोलना है हम बोल के वो चुप हो गया। फिर हम जब गुरुजी के महिला आश्रम में जाकर बोला ये परमात्मा कहाँ पे थे, संत रामपाल जी को देख के हम परमात्मा समझ लीजिए इनको, उनको देख के ऐसे रोना आया। गाड़ी में बैठा तो गुरुजी परमात्मा संत रामपाल जी का फोटो देख के हमको सिर्फ रोना आ रहा है, जैसे लग रहा है कि इनको हम बहुत जन्म जन्म से ये हमारा पिताजी से भी ज्यादा अपना है और दुनिया में कोई अपना नहीं है, तब हम नाम लिया।
बहन जी, संत रामपाल जी से जब आपने नाम दीक्षा ली तो उसके बाद क्या आपको कोई लाभ भी प्राप्त हुए?
हमको पहले तो लाभ है जे मनुष्य जन्म का जो दुर्लभ आध्यात्मिक ज्ञान, ये ज्ञान का लाभ हमको मिला। और जिंदगी में जो जितना टेंशन था वो टेंशन उसी दिन से हमारा खत्म हो गया। हमको आज तक भी हमको टेंशन नहीं आता, ना हमको बीमार कोई दवाई खाना पड़ता है ना कुछ खाना पड़ता है। ये तो लाभ हुआ। और भी लाभ हुआ, जैसे हमको दो हज़ार तेरह में हमारा नौकरी छूट गया, एक साल तक हम घर में बैठा, हमारा हम सोचते हैं परमात्मा हमारा तो नौकरी छूट गया, अभी हम क्या खाऊं, घर पे क्या खाऊं। पचास हजार था, अब लड़की को पचास हजार में शादी भी नहीं दे सकता है। फिर एम ए किया है, तेरह में बोल रहा है।
जब माँ हमको अगर ये साल में अगर आप हमको बीएड नहीं कराया तो अगर आप दूसरा साल करेगा ना तो दो साल का कोर्स करना पड़ेगा, तो आपके लिए भारी पड़ जाएगा। तो हम बोले हमको कुछ पता नहीं है, अगर तेरे को जो मांगना है तो परमात्मा सदगुरु रामपाल जी महाराज से मांग ले, क्योंकि ये तो असंभव काम को संभव करने वाला वही है। तो हमारा लड़की ने दिया जलाया, दिया जला के वो भी प्रार्थना किया और हम भी प्रार्थना किया। हम बोला हे परमात्मा ये तो हमारा बस का नहीं, हमारा पास में सिर्फ पचास हज़ार है, अब तीन लाख रुपया बीएड करने में लगेगा, उसके बाद उसका एक साल का पूरा खर्चा, ये तो हमारा से नहीं हुआ। लेकिन परमात्मा ने, संत रामपाल जी ने ये किया, उसी दिन ही हमारा लड़का ने एक पेपर लाया, सब जगह में तीन तीन लाख रुपया लग रहा था। पेपर आने का बाद वो पेपर में लिखा है कि अस्सी हज़ार रुपया देना पड़ेगा। तो हमारा थोड़ा हिम्मत हुआ जे, लेकिन कहाँ पे बीएड करना पड़ेगा, त्रिपुरा। तो उसके बाद वो फिर अब कैसे जाऊँ, फिर बाद में वहाँ पे जाने में ही तीन चार दिन पाँच दिन लाग सकता है ट्रेन में अगर जाए। तो हम बोला कि प्लेन में तो कभी गया नहीं है, तो हम बोला जे ठीक है जा, प्लेन का टिकट के बिना तो वहाँ पे जा नहीं पाएगा, तो प्लेन का टिकट काटने जा। और फिर हमारा लड़की वहाँ पे तीन लाख रुपया जहाँ पे लगता है वहाँ पे अस्सी हज़ार में ही वो बीएड करने के लिए एक साल का कोर्स ने परमात्मा ने हमको एक वही उसी टाइम ही हमको बीएड करना कराने के लिए लड़की को भेज दिया। और लाभ जैसा एक साल तक हमारा पास में तो पचास हज़ार वो भी हम खर्चा नहीं किया, तो हम परमात्मा को बोला परमात्मा हम क्या खाएगा, तो जितना पैसा थोड़ा बहुत था हम मिट्टी बेचा था दो तीन हज़ार रुपया में, तो वो क्योंकि हमारा घर में चावल चावल का और तेल का पैसा था इसीलिए ज़्यादा नहीं लगता। लेकिन हम तीन हज़ार ख़त्म होते होते हम सोचता जे कि परमात्मा अभी क्या करेगा, ये तीन हज़ार ख़त्म हो जाएगा, तो परमात्मा ने पता नहीं कोई जगह में कोई बैग में कोई जगह में नया नया नोट रख देता। तो ऐसा करके एक साल में हमारा इन घर में इनकम करने वाला सिर्फ मैं ही थी, हमारा तीन बच्चा और एक अंधा पति, तो तीनों माने ये चारों को और हमको कैसे खिलाए ये तो हमको पता नहीं है, तो परमात्मा का ही लीला है, ये रामपाल संत रामपाल जी महाराज जी का ही कृपा है, इसके बिना तो एक साल हमको कौन बैठा के खिलाता। हमारा लड़का ब्रह्मा कुमारी में भक्ति करते करते पागल हो गया था, जब संत रामपाल जी महाराज से नाम लिया तो वो ठीक भी हो गया और अभी वो कंप्यूटर कंप्लीट करके अभी वो भक्ति भी कर रहा है और यहाँ पे आके मैनेजर पोस्ट में उसको नौकरी भी मिल गया।
बहन जी, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत से लाभ प्राप्त हुए, तो जो जन समुदाय आपको देख रहा है आप उन्हें क्या संदेश देना चाहेंगी?
संदेश क्या दो, संदेश तो परमात्मा ही दे देंगे। सिर्फ हम प्रार्थना करके यही बोल सकती हूँ जो कि धरती पर अवतार लिया हो स्वयं परमात्मा, तो स्वयं परमात्मा से जो लाभ मिलता है वो देव देवी से तो नहीं मिलेगा। इसीलिए जे आप लोग को अपना मानव दुर्लभ मानव जन्म को गवाए मत देना और संत रामपाल जी महाराज का पास में आके अपना कल्याण और मोक्ष कराइए।
धन्यवाद जी।
सत साय।